Cometment sixty hours. दोस्तों यह फिल्म नेपाल की सबसे बड़ी एक्शन फिल्म हो सकती थी। दोस्तों इस फिल्म का क्या क्रेज था जब यह फिल्म शूटिंग हो रहा था। इस फिल्म में साउथ के बड़े बड़े स्टार कास्ट भी नजर आने वाले थे, तो वहीं पर दोस्तों इस फिल्म को बना रहे थे नेपाल की सबसे बड़े एक्शन स्टार Nikhil Upreti, जो इस फिल्म को डायरेक्शन भी कर रहे थे और इस फिल्म को प्रोड्यूस भी कर रहे थे। मतलब कुल मिला के कहा जाए तो उस वक्त यानी साल दो हज़ार सत्रह अठारह की ये बात है जब ये फिल्म शूट हो रहा था। इस फिल्म का बहुत ही ज़्यादा चर्चा था क्योंकि इस फिल्म में साउथ के बड़े बड़े एक्टर्स के नाम आ रहे थे कि पहली बार नेपाली फिल्म में साउथ एक्टर काम करने वाले हैं। दोस्तों यहाँ तक इस फिल्म में कहा जा रहा था कि साउथ फिल्म इंडस्ट्री की सबसे फेमस कॉमेडियन ब्रह्मानंदम भी इस फिल्म में काम कर रहे थे। लेकिन जब इस बारे में बात किया गया Nikhil Upreti सर से कि क्या सच में ब्रह्मानंदम इस फिल्म में काम कर रहे हैं, तो उन्होंने इस चीज़ से इनकार कर दिया। लेकिन उन्होंने ये भी बात बोला कि हम आगे ट्राई कर सकते हैं कि ब्रह्मानंदम इस फिल्म में काम करें। अब बात करते हैं कि इस फिल्म में कौन कौन साउथ के एक्टर काम कर रहे थे। तो दोस्तों इसमें सबसे पहले आप लोगों ने उन्हें बहुत ही फिल्म में देखे होंगे, कभी इंस्पेक्टर के रोल में देखे होंगे तो कभी उन्हें विलेन के रोल में देखे होंगे। दोस्तों हम बात कर रहे हैं सायाजी शिंदे सर का, जो इस फिल्म में भी एक पुलिस इंस्पेक्टर का रोल कर रहे थे। वहीं पर बात करें दोस्तों दूसरी बड़ी एक्टर का जो बॉलीवुड से जुड़े हुए थे इस फिल्म में, वो थे दोस्तों रंजीत, जो एटी नाइन्टीज़ के दशक में अपने एक्टिंग और विलेन के रोल के लिए बहुत ही ज़्यादा मशहूर थे। वो भी इस फिल्म में अपना छाप छोड़ रहे थे, एक्टिंग कर रहे थे। दोस्तों सबसे बड़ी बात जो थी इस फिल्म की वो ये थी कि इस फिल्म का प्लॉट पहली बार नेपाली फिल्म में, नेपाली फिल्म इंडस्ट्री में स्पाई मूवी बनाया जा रहा था, जो एजेंट किसी काम से अपने देश को छोड़कर दूसरे देश में जाकर अपने काम का अंजाम देता है। प्लॉट थी इस फिल्म की कि कोई नेपाली लड़का भारत में जाकर फंसा हुआ है और उसे छुड़ाने के लिए नेपाल से Nikhil Upreti जाते हैं और क्या क्या घटनाएं होती है, वो चीज़ थी इस फिल्म का प्लॉट, जो वाकई में सुनने में बहुत ही दिलचस्प था और लोगों को बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्ट कर रही थी इस फिल्म को बारे में देखने के लिए। लेकिन अचानक से इतने बड़े फिल्म जो इतने लार्ज स्केल पे शूट किया जा रहा था, आखिर में बंद क्यों हो गई? तो दोस्तों यहाँ पर रीज़न दो ठो है। पहला रीज़न तो बजट का है। छोटे से ही से शुरू किए जाने वाला इस फिल्म का थोड़ा थोड़ा करके करके बहुत ही ज़्यादा बजट बढ़ गया। ओवर बजटिंग होने के कारण इस फिल्म को स्टॉप कर दिया गया। दूसरा जो रीज़न बताया जा रहा था वो ये है कि फिल्म से डिस्ट्रैक्ट होकर बोला जाए तो Nikhil Upreti जी का इससे पहले एक फिल्म आने वाला था भैरव, लेकिन भैरव का बिजनेस बहुत ही ख़राब हुआ। इस कारण से Nikhil Upreti ने इस फिल्म पे भी इन्वेस्टमेंट करना उचित नहीं समझा और इस फिल्म को शायद डब्बे में डाल दिया। और वो अभी थोड़ा अलग किस्म के जीवन बिता रहे हैं, जो पूरा दुनियादारी से अलग होकर वो थोड़ा मतलब वो कहते हैं ना साध्वी टाइप के जीवन वो बिता रहे हैं। लेकिन यहाँ पर मैं थोड़ा नेपाली ऑडियंस को भी कहना चाहूँगा कि जब तक आप लोग अपने देश को नहीं सपोर्ट करोगे, अपने फिल्म इंडस्ट्री को सपोर्ट नहीं करोगे, तब तक नेपाली फिल्म इंडस्ट्री आगे नहीं आ पाएगी। आज से अगर बीस तीस साल पहले देखा जाए तो साउथ फिल्म इंडस्ट्री बॉलीवुड के सामने कुछ भी नहीं था, एकदम से मतलब कि वो दूसरा ही हिसाब से लगता था। लेकिन आज के डेट में बॉलीवुड के आंख में आंख मिलाकर साउथ फिल्म इंडस्ट्री खड़ा है और दिखा रहा है कि साउथ फिल्म इंडस्ट्री में कितना दम है। तो वहाँ के ऑडियंस अपने ही इंडस्ट्री के लोगों को देखना पसंद करते हैं। आप एक चीज़ से मिला सकते हो, कंपेयर कर सकते हो कि पुष्पा फिल्म आई थी अभी हाल ही फिलहाल में, और उसने कितना ज़्यादा तहलका मचाया, कितना ज़्यादा नॉर्थ साइड में कमाया। बॉलीवुड के दर्शक लोग भी उस फिल्म को देखा, नेपाल में भी इस फिल्म को देखा गया। लेकिन वहीं पर बॉलीवुड का एक फिल्म आया था तिरासी, जो बुरी तरीके से पिट गया, नेपाल में भी नहीं चला, भारत के नॉर्थ साइड में भी नहीं चला, साउथ साइड के तो बात ही छोड़ दो, वहाँ पर थोड़ा भी नहीं चला। तो दोस्तों यहाँ पर दोनों को मुझे लगता है कि थोड़ा अपने इंडस्ट्री से प्यार करना चाहिए, चाहे वो नेपाल के ऑडियंस हो, चाहे नेपाली फिल्म मेकर्स हो, जो अच्छा कंटेंट अपने ऑडियंस को दे ताकि उनके तरफ अट्रैक्ट हो। आखिर में लोगों को ये भी तो लगना चाहिए कि अगर हम पाँच सौ रुपये खर्च कर रहे हैं फिल्म देखने के लिए तो हमें कुछ तो इंटरटेनमेंट मिले। वो चीज़ प्रोवाइड तो कराना ही पड़ेगा नेपाली फिल्म इंडस्ट्री के मेकर्स लोगों को, तो उन्हें भी इस चीज़ पे ध्यान देना चाहिए। और जहाँ तक हो सकता है नेपाली ऑडियंस भी नेपाली फिल्म को अगर सपोर्ट करेगी तो आने वाले दिन में एक से एक फिल्म आप सभी को देखने को मिलेगा, ये कह के मेरा आशा है। दोस्तों आप सभी का क्या कहना है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और नेपाल से रिलेटेड ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए Topic के साथ, तब तक ख्याल रखें अपना और अपने चाहने वालों का। धन्यवाद, खुदा हाफिज़, have a nice day.